दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। 20 अगस्त 2021 की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। किसी भी हमारे टेलीग्राम पेड कोर्स से जुड़ना हो तो नीचे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके जुड़ सकते हैं। दोनों ही भाषाओं में, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में कोर्सेज मौजूद हैं। संयुक्त राष्ट्र विश्व भूस्थानिक सूचना कांग्रेस अभी हाल ही में चर्चा में आया क्योंकि इसका दूसरा सम्मेलन हैदराबाद भारत में आयोजित करने की घोषणा की गई है। इसका पहला सम्मेलन 2018 में चाइना में हुआ था। हर चार वर्ष में आयोजित होगा ये सम्मेलन और दूसरा ही सम्मेलन भारत में हैदराबाद में आयोजित होगा। भूस्थानिक सूचना कांग्रेस, आपको पता है भूस्थानिक सूचना प्रौद्योगिकी का कितना आज के समय में उपयोग हो गया है हमारे जीवन में, दैनिक जीवन में। यहाँ तक कि आपने देखा, मैं उस ऐप का नाम आपसे पूछना चाहूँगा कि भारत सरकार ने कौन सा ऐप लॉन्च किया था जिसने भूस्थानिक प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके ही आपको हमेशा ये सूचना देने का काम किया कि किस क्षेत्र में आप जाइए, किस क्षेत्र में कोविड संक्रमित लोग ज़्यादा हैं, कौन रेड जोन में है, ये सब आपको पता चलता था उस ऐप के माध्यम से कि यहाँ पर कोविड रोगी होगा। तो ये कहाँ से आपको पता चलता था, किस ऐप से पता चलता था, ये आपको बताना है। उस ऐप में भूस्थानिक सूचना प्रौद्योगिकी का ही प्रयोग किया जाता था। तो चाहे कृषि क्षेत्र हो, संसाधन हो, जल की खोज हो, आज के समय में संसाधनों की खोज हो या अन्य सुरक्षा संरक्षा से संबंधित चीज़ें हों, पूरे विश्व को सुरक्षित और संरक्षित रखने के लिए, पालने पोसने के लिए आज के समय में भूस्थानिक सूचना प्रौद्योगिकी का बहुत ही ज़्यादा इसकी नीड बढ़ गई है, इसकी आवश्यकता बढ़ गई है। तो हाल ही में यह घोषणा की गई कि दूसरा संयुक्त राष्ट्र विश्व भूस्थानिक सूचना कांग्रेस का आयोजन वर्ष 2022 में हैदराबाद में किया जाएगा। यह वैश्विक भूस्थानिक सूचना प्रबंधन पर विशेषज्ञों की संयुक्त राष्ट्र समिति द्वारा आयोजित किया जाता है। इसका उद्देश्य भूस्थानिक सूचना प्रबंधन और क्षमताओं में सदस्य राज्यों तथा प्रासंगिक हितधारकों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ाना है। समय सीमा इसकी क्या रहेगी? इसमें प्रत्ये-, इसे जो है प्रत्येक चार वर्ष में आयोजित किया जाता है। इसका पहला आयोजन चीन में किया गया था अक्टूबर 2018 में। दूसरा आयोजन भारत में हैदराबाद में किया जाएगा। इसका विषय इस बार क्या रहेगा? वैश्विक गांव को भू सक्षम बनाना। यूनाइटेड अवेयर प्लेटफॉर्म, भारत सरकार ने, जो भारत के शांति सैनिक हैं विश्व भर में काम कर रहे हैं, शांति सैनिक आपको पता होगा विश्व में तमाम सीरिया, इराक जैसे अशांत क्षेत्र होते हैं, उस अशांत क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्र शांति सेना भेजती है। तो भारत ने एक पहल के तहत उनको प्रौद्योगिकी अच्छी, आ, उन तक पहुंच उसको प्रोवाइड करवाने के लिए, पहुंचाने के लिए यूनाइटेड अवेयर प्लेटफॉर्म की शुरुआत की है भारत ने। तो भारत ने संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से दुनिया भर में काम कर रहे शांति सैनिकों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक प्रौद्योगिकी मंच शुरू किया है। क्या नाम है इसका? United aware platform. इसका शुभारंभ तब हुआ जब भारत ने अगस्त माह के लिए पंद्रह देशों वाले संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की है।
पता है आपको कि प्रत्येक पर हर मंथ जो है, हर महीने संयुक्त राष्ट्र जो सुरक्षा परिषद है उसकी अध्यक्षता बदलती रहती है। इसका उद्देश्य क्या है? इस परियोजना का उद्देश्य विषम खतरों का पता लगाने के लिए आधुनिक निगरानी प्रौद्योगिकी के प्रभाव को प्रदर्शित करना है। भारत का योगदान क्या रहेगा? भारत ने इस परियोजना के लिए एक दशमलव छः चार मिलियन अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया है। बाकी संयुक्त राष्ट्र भी इसमें सहयोग करेगा। छात्र उद्यमिता कार्यक्रम 3.0 तीसरा संस्करण, तो अटल इनोवेशन मिशन ये पूछ भी लेता है, पूछेगा भी। ये एक बार UPPSC पीसीएस जो है, जो ट्रैक पकड़ लिया कि दो तीन बार अगर कोई क्वेश्चन पूछ लिया है तो अक्सर पूछ ही लेता है किसी न किसी परीक्षा में। तो अटल इनोवेशन मिशन जो है नीति आयोग की ये के द्वारा चालू किया गया मिशन है इनोवेशन के लिए। भारत में लॉ फाउंडेशन डसाल्ट सिस्टम के सहयोग से हाल ही में अटल टिंकरिंग लैब के युवा नवप्रवर्तकों के लिए छात्र उद्यमिता कार्यक्रम 3.0 की शुरुआत की है। छात्रों को एकदम स्टार्टिंग लेवल से ही उनको उद्यम हेतु उनको कौशल प्रदान करना इसका लक्ष्य है। इसकी theme made in three D seed the future entrepreneurs programme पर आधारित है, जिसे 2017 में ला मेन आ ला पाटे फाउंडेशन और ला फाउंडेशन डसाल्ट सिस्टम द्वारा फ्रांस में तैयार और शुरू किया गया था। ये पूछ भी सकता है कहाँ पे तैयार किया गया, फ्रांस में शुरू किया गया था। छात्र उद्यमिता कार्यक्रम 3.0 के लिए इसका प्रयोग किया जाएगा। इस कार्यक्रम के हिस्से के रूप में प्रत्येक स्कूल में छः छात्र और एक शिक्षक की एक टीम को थ्री डी प्रिंटिंग का उपयोग करके अपना स्वयं का स्टार्टअप डिजाइन और प्रोटोटाइप बनाने, मार्केटिंग अभियान तैयार करने, उत्पाद मूल्य निर्धारित निर्धारण करने को परिभाषित करने और विस्तार करने की रणनीति के लिए सीड फंडिंग आवंटित की जाएगी। इस कार्यक्रम के लिए 26 राज्यों की कुल 50 टीमों का चयन किया गया है। इस कार्यक्रम की विशेषता यह है कि इसमें फ्रांस और भारतीय स्कूलों के बीच छात्रों व शिक्षकों के लिए बातचीत के अवसर भी होंगे। दोस्तों, आप देख रहे होंगे पिछले कई वर्षों से भारत सरकार की योजना है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कौशल प्रदान करें, ज़्यादा से ज़्यादा नव प्रवर्तन, देश में इनोवेशन को बढ़ावा दिया जाए। इसका कारण आपको समझ में आ रहा है। इसका कारण यह है कि भारत को पता है आने वाले समय में हम विकासशील से विकसित तभी बन पाएंगे जब हमारे देश के हर नागरिक विकसित हों, हर नागरिक के पास कुशल रोजगार हो, उनको रोजगार के लिए इधर उधर भटकना पड़े। जैसा कि आज सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर में लोग जॉब करना चाहते हैं, आने वाले समय में ऐसी समस्या ना हो, सबके पास अपनी खुद की जॉब हो, अपना खुद का इनोवेशन सेंटर हो, अपना खुद की कंपनी हो, तो ये मतलब जॉब लेना नहीं है आपका काम हो, बल्कि जॉब देना आपका काम हो। आप ज़्यादा से ज़्यादा जॉब दे सकें, बल्कि न सिर्फ अपने देश के नागरिकों को बल्कि विदेशी विदेशी नागरिक भी आपके यहाँ आकर काम करें। ऐसी स्थिति में पहुँचाने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले तो आपको कुशल बनाया जाए, आपको इनोवेट किया जाए, आप आपकी इनोवेशंस को पहचान की जाए उसकी और उसको बढ़ावा दिया जाए। इसके लिए एक बड़ा मिशन नीति आयोग ने अटल इनोवेशन मिशन, इसके साथ ही भारत सरकार ने कौशल विकास मिशन, भारत आ, आ, कौशल भारत मिशन, सॉरी कौशल भारत मिशन, इसके अलावा तमाम कौशल और नवप्रवर्तन के लिए और स्टार्टअप्स के लिए, ठीक है, चाहे स्टार्टअप इंडिया हो, स्टैंडअप इंडिया, बहुत सारी चीज़ें सरकार ने शुरू की है लोगों को खड़ा करने के लिए, लोगों को कौशल प्रदान करने के लिए, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को मजबूत करने के लिए, ताकि आने वाले समय में भारत को मेक इन इंडिया वाकई में बनाया जा सके, ताकि हम निर्यात बढ़ा सकें, अपना आयात पर निर्भरता कम कर सकें। आयात हमेशा के लिए ख़त्म तो नहीं हो सकता, लेकिन निर्भरता कम हो, निर्यात हमारा ज़्यादा हो। वर्तमान में हम व्यापार घाटे की स्थिति में हैं, उस स्थिति से निकला जा सके, ताकि मैन्युफैक्चरिंग हब बनकर हम चीन की तरफ पूरे विश्व पर नियंत्रण कर सकें। चलिए, परीक्षा खबरी एक्सप्रेस में क्या है, फैक्ट्स में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने दलित बंधु योजना शुरू की है? तेलंगाना ने, ध्यान रखिएगा। सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं को निम्न में से किस परीक्षा में भाग लेने के लिए अंतरिम आदेश पारित कर इसकी इजाज़त दे दी है? तो एनडीए में सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं को अंतरिम आदेश पारित कर दिया है कि ये भी इस परीक्षा में शामिल हो सकती हैं, अभी तक शामिल नहीं हो सकती थी। हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रदेश में गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? हरियाणा ने गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने तालिबान के कब्जे के बाद किस देश को सभी वित्तीय मदद रोक दी है? अफगानिस्तान। तो आईएमएफ ने, ये तो सीधी सी बात है, तालिबान के कब्जे के बाद किस देश को सभी वित्तीय मदद रोक दी है? अफगानिस्तान। लेकिन डायरेक्ट पूछ सकता है कि आईएमएफ ने किस देश पर अभी वित्तीय मदद रोकी है, तो अफगानिस्तान। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही में मंजूरी प्रदान कर दी है? तो अमेरिका ने। ठीक है, भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता ज्ञापन को हाल ही मंजूरी प्रदान कर दी है? तो अमेरिका और भारत के बीच। हाल ही में वनस्पति वैज्ञानिकों के एक समूह ने किस द्वीप समूह में एक अम्ब्रेला हेड वाली शैवाल प्रजाति की खोज की है? अंडमान और निकोबार में अम्ब्रेला हेड वाली शैवाल प्रजाति की खोज। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया के अनुसार केंद्र सरकार ने आपातकालीन कोविड प्रतिक्रिया पैकेज टू के तहत पूर्वोत्तर राज्यों को लगभग कितने करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? तो कितना एक एक हज़ार तीन सौ बावन दशमलव नौ दो करोड़ रुपए आवंटित किए हैं मनसुख मांडविया ने पूर्वोत्तर राज्यों को। हाल ही में जाम्बिया में संपन्न हुए राष्ट्रपति चुनाव में देश का नया राष्ट्रपति किसे चुना गया है? होकेंडे हिचिलेमा को जाम्बिया का नया राष्ट्रपति चुना गया है, Hakainde Hichilema. Thanks for watching, बहुत बहुत धन्यवाद।